दोस्तो आज मैं आपको बताऊंगा इंस्टाइगराम पर दूसरों की स्टोरी अपनी स्टोरी में कैसे लगाते हैं मैं आपको दो आसान तरीके बताऊंगा दोनों में से एक तरीका आपके इंस्टाइगराम पर वर्क करेगा और आप किसी की भी story अपनी story में लगा पाएंगे ठीक है तो पहला तरीका मैं आपको बता देता हूँ अगर आपका कोई भी दोस्त आपको अपनी story में mention करेगा तो फिर दोस्तो आप उसकी story अपनी story में बहुत ही आसानी से लगा पाएंगे ठीक है तो यहाँ पर मैं एक story को open करता हूँ अब मैंने दोस्तो इस account को follow कर रखा है इसने मुझे follow कर रखा है और इसने मुझे यहाँ पर mention किया हुआ है आप देखेंगे यह मेरा user name है और यहाँ पर मुझे एक option मिल रहा है add to your story जैसे के आप देख सकते हैं अब यहाँ से मैं back आता हूँ दूसरी story open करता हूँ तो आप देखेंगे यहाँ पर मुझे add to story को option नहीं मिल रहा है क्योंकि इस account ने मुझे mention नहीं किया है तो यहाँ पर अगर आपका दोस्त या कोई भी बंदा आपको अगर mention करता है अपनी story में तो दोस्तो आप उसकी story को अपनी story में लगा पाएंगे यहाँ पर आप देखेंगे add to your story को option आपको मिल जाएगा लेकिन दोस्तो आपने जिसे follow किया है और उसने आपको follow किया है और वो बंदा अगर आपको mention करेगा तो ही आपको यहाँ पर add to your story को option मिलेगा अगर कोई private account आपको mention करेगा तो आपको उसे follow करना पड़ेगा तो ही आपको यहाँ पर add to your story को option मिलेगा ठीक है तो पहला तरीका मैं आपको बता देता हूँ जो भी आपको mention करता है आपका follower या आपने जिसे follow कर रखा है तो आपको यहाँ पर add to your story का option मिलेगा इस पर आपको click करना है कुछ time page load होगा और सीधा आपकी story open हो जाएगी जैसे कि आप देख सकते हैं अब यहाँ पर दोस्तों इसके अंदर sound भी है मैं आपको दिखा देता हूँ और इसके अंदर अगर आपको punto changes करना चाते हैं यहाँ पर किसी और को mention करना चाते है music वगज़ा लगाना चाते हैं जो भी आपको यहाँ पर customize करना है कर सकते हैं इसके बाद यहाँ पर आपको share button पर click करना है फिर जिस तरह से हम story लगाते हैं दोस्तो आपको एक notification भी आएगा कुछ इस तरह से यहाँ पर आप देख लीजे आपको message box में message आजाएगा एक notification आजाएगा यहाँ से भी दोस्तो आप दूसरों की story अपनी story में लगा सकते हैं अगर सामने वाले ने आपको mention किया है तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको add to your story story का option मिलता है ठीक है यहाँ से back आते हैं और यहाँ पर आप देख लीजे story अभी post हो रही है post हुई नहीं है यहाँ पर आप देखेंगे story upload हो गई है इस तरह से दोस्तो आप दूसरों की story अपनी story में लगा सकते हैं यहाँ पर आप देखेंगे यह था हमारा पहला तरीका अ यहाँ पर मैं story open करता हूँ ताकि मैं आपको अच्छी तरह से दिखा पा हूँ आप देख सकते ही विराट कुली की story है मुझे अपनी story में लगाना है तो कैसे लगाएंगे story के नीचे आपको share button मिलेगा इस पर आपको click करना है यहाँ पर आपको कहीं भी story का option नहीं मिलेगा आपको यहाँ पर एक option मिलेगा copy link इस पर आपको click करना है copy करने के बाद आपको यहाँ पर देखेंगे story का जो link के वो copy हो जाएगा आप किसी भी photo को या वीडियो को लगा सकते हैं यानि कि सामने वाले बंदे ने photo लगाया है story में एक से जादा photo लगाया है या एक से जादा वीडियो लगाये हैं सारी story को आप अपनी story में लगा सकते हैं अब यहाँ पर आपको story के link को copy करना है और इसके बाद आपको back आजाना है back आने के बाद आपको chrome browser को open करना है अब यहाँ पर आपको google में search करना है instagram story download इसे आपको search करना है पहले number पर जो website आएगी पहले number पर दूसरे number पर और तीसरे number पर तीनों में से कोई भी एक website आपको open कर लेना है इसके बाद इस तरह से page दिखाई देगा तोड़ा सा नीचे आना है तो यहाँ पर आपको क्या करना है enter box के अंदर long press करना है paste का button मिलेगा इस पर click करना है तो जो story का URL हमने copy किया था वो यहाँ प करना है इस पर click करने के बाद यहाँ पर कुछ time page लोड़ोगा और story में जो भी photos वीडियो से वो आपके सामने आ जाएंगे आपको थोड़ा सा नीचे आना है तो यहाँ पर आप देखेंगे account दिखाई देगा जिसकी story आप download कर रहे हैं और यहाँ पर आपको photo video दिखाई दे जो भी story आपको download करना है अपनी story में लगाना है तो उसे आपको download कर लेना है यहाँ पर आपको save us video का option मिलेगा इस पर आपको click करना है इस तरह से video open हो जाएगा नीचे आपको यहाँ पर three dot मिलेंगे three dot पर click करना है अब यहाँ पर आपको download button मिलेगा download button पर click करना है तो video download हो जैगा जैसे कि आप देख सकते हैं अब यहां पर हमने दूसरे की स्टोरी को डाउनलोड कर लिया है अब दूसरे की स्टोरी हम अपनी स्टोरी में आसानी से लगा पाएंगे तो यहां पर पहले वाली स्टोरी को मैं डिलिट कर देता हूं और जो स्टोरी हमने विराट कुली क तो आप देखेंगा यहाँ पर आगई है इसके लिगा कर देना है यहाँ पर आप को पोर को डाउनलोड करके अपनी च्रेइ में लुट कर रहा है अब यहाँ पर आप देख सकते हैं इस्टोरी अपलोड हो गई है इस तरह से आप दूसरों की इस्टोरी अपनी इस्टोरी में लगा सकते हैं दोनों ही तरीके मैंने आपको बता दिया अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना वीडियो को लाइक कर देना और शेर भी कर देना